जल शक्ति मंत्री GAJENDRA SINGH SHEKHAWAT जी आज हमारे साथ में हैं और पूरा देश chhath की पूजा मनाने में लगा हुआ है। अ, सर, आज पूरा देश chhath puja मना रहा है, आप जल शक्ति मंत्री हैं और सरोवर से पूरा जुड़ा हुआ मामला है। सर।
देखिए, हमारी भारतीय संस्कृति में इस बात का विधान किया गया था कि जो कुछ भी देने वाला है उसे देवता के रूप में उसकी आराधना की गई, की जाए। नदियाँ हमें जीवन प्रदान करती है, नदियों की आराधना की कल्पना की गई, नदियों को देवता के रूप में, देवी के रूप में मानने की कल्पना की गई। सूर्य पूरी दुनिया जो है सृष्टि को जीवन प्रदान करता है, इसलिए सूर्य की की आराधना की गई देवता के रूप में। प्रकृति को जीवन प्रदान करने वाले और देने वाले प्रत्येक घटक, पेड़ हमें ऑक्सीजन देते हैं। आज हम वैज्ञानिक रूप से इस बात को मानते हैं, लेकिन हमारे ऋषियों ने, मनीषियों ने, हमारे जो है पूर्वजों ने पेड़ों की भी वंदना करना, उनका आराधना करने का भी विधान किया था। सूर्य क्योंकि हम सबको जीवन प्रदान करता है, इसलिए सूर्य को जीवन प्रदान करने के लिए धन्यवाद देने का के दृष्टिकोण से इस chhath के महापर्व का, का आयोजन समाज में किया जाता था। और देश में, विशेष रूप से उत्तर भारत में, कोटि-कोटि लोग जो है जल में जा कर के, किसी भी जल स्रोत के पास में जा कर के सूर्य को, भगवान सूर्य को अर्घ चढ़ाते थे। परंपरा वर्षों से चली आ रही है और मुझे लगता है कि इस परंपरा के नाते हमारे समाज का नदियों के साथ में, तालाबों के साथ में, सरोवरों के साथ में, झीलों के साथ में एक अनायास ही सहज संबंध स्थापित होता था। और जब इस तरह का संबंध जल स्रोतों के साथ में बना रहता था तो उसकी, उनकी शुचिता, पवित्रता का संकल्प साथ-साथ में उत्सर्जित होता था। वर्तमान में भी करोड़ों महिलाएँ, करोड़ों लोग इस पर्व के अवसर पर जाकर के आज नदियों में, तालाबों में, जल स्रोतों में स्नान करेंगे, अर्घ्य चढ़ाएँगे। मैं सबसे निवेदन करना चाहता हूँ कि हम इस आराधना के माध्यम से कहीं नदियों को या जल स्रोतों को प्रदूषित न कर रहे हों, इसका सबको जो है ध्यान रखने की आवश्यकता है। बेशक हम दीप जलाएँ, अपनी पूजा करें, लेकिन हम दिया मिट्टी का जलाएँ, आटे से बना हुआ जलाएँ, ताकि वो नदी में किसी भी जा तरह जा कर के या जल स्रोत में जा कर के उसके स्वास्थ्य के, के, के साथ में जो है समस्या पैदा न करे। हम सबको संकल्प लेकर के इस पर्व के ऊपर का जो है नदी और जल स्रोतों के पास जाना चाहिए कि हम उनकी संरक्षा और संरक्षण करेंगे और साथ ही साथ में ऐसे प्रदूषण फैलाने वाले प्लास्टिक या ऐसे प्लास्टिक के धक्का जो है से बने हुए कपड़े या भगवान की प्लास्टिक से बनी हुई मूर्तियाँ, प्लास्टर ऑफ पेरिस से बनी हुई मूर्तियाँ वहाँ जो है किनारे पर नहीं छोड़ेंगे। प्रदूषण फैलाने वाले किसी भी वस्तु का को, को हम त्याग करेंगे या उसका ठीक से जो है डिस्पोजल करेंगे, इसका संकल्प लेना चाहिए। और साथ ही साथ मैं सबसे जो है सबको बहुत सारी बधाई देते हुए, सबका बहुत सारा अभिनंदन करते हुए इस chhath महापर्व पर हम नदियों के पास में या जल स्रोतों के पास जाते वक्त सावधानी भी बरतें ताकि कहीं भी किसी तरह का कोई हादसा न हो पाए। ऐसी मैं सबको कामना करता हूँ और सबसे जो को chhath महापर्व की बहुत सारी बधाई देता हूँ।
गजेंद्र जी, उत्तर भारत का ये पर्व धीरे धीरे पूरे भारतवर्ष में मनाया जाने लगा है। अब इसका कहीं ना कहीं रूप rajasthan में भी देखने को मिल रहा है। जिस तरीके से आप jodhpur से आते हैं तो jodhpur के जल स्रोत हैं, उनके ऊपर आपके डिपार्टमेंट से जिस तरीके से लोगों को और jodhpur के लोगों को इच्छाएं हैं कि जल्द से जल्द, जैसे गंगला तालाब है, बाईजी का तालाब है और भी बहुत सारे जल स्रोत हैं जिनके आसपास में आज भी गंदगी पाई जा रही है, कुछ कर रहे हैं, तो डिपार्टमेंट से लोगों की उम्मीद है कि ये कब खत्म होगी या किस तरीके से होता है कि आने वाले समय में ये जल स्रोत भी पूजनीय हो जिस तरीके से पहले थे।
देखिए, मैं जैसा मैंने कहा कि जल स्रोत की के साथ में सहज संबंध समाज का बनना चाहिए। उनकी शुचिता, उनकी पवित्रता, उनकी निर्मलता और उनकी अविरलता, इन सब के लिए पहली आवश्यकता है। सरकार या सरकारी तंत्र ही मात्र इन जल स्रोतों के शुचिता और अविरलता के लिए न तो जिम्मेदारी है और न पर्याप्त ही है। समाज को साथ आना पड़ेगा, आगे आना पड़ेगा। मुझे अत्यंत प्रसन्नता है कि jodhpur में काम कर रहे कुछ संगठन और कुछ लोग पारंपरिक जल स्रोतों के पुनरुद्धार के लिए काम कर रहे हैं और क्योंकि जल हमारी संविधान प्रदत्त व्यवस्था के अनुरूप राज्य सरकारों का विषय है, राज्य सरकारें जिस दिशा में पहल करें, भारत सरकार विभिन्न योजनाओं के माध्यम से उनका सहयोग करने के लिए इसमें आ, आ, जो है कटिबद्ध है, संकल्पबद्ध है।